नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तन्मय और आज के मेरे एक और नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं मौजूद हूँ chhattisgarh और madhya pradesh के बीच में स्थित नगरी जिसका नाम है अमरकंटक, जो कि काफ़ी ज़्यादा पवित्र नगरी है। यहाँ नर्मदा नदी का उद्गम स्थल भी है और यहाँ काफ़ी सारे बड़े बड़े प्राचीन मंदिर भी मौजूद हैं। ये मेरे चैनल का पहला व्लॉग है, तो यह पसंद आता है आप लोगों को तो लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर शुरू करते हैं।
शाम के बज रहे थे सात बज के अंठावन मिनट। मैं निकल गया था अपने घर से और पहुंच गया था दुर्ग रेलवे स्टेशन। वहां जाकर मुझे पता चला कि मेरी ट्रेन चार नंबर प्लेटफॉर्म पर आने वाली है। फिर मैंने अपना सामान बांधा और पहुंच गया प्लेटफॉर्म की तरफ। वहां पहुंचने के बाद मैंने देखा कि मेरी ट्रेन पटरी पर लगना शुरू हो चुकी है। ट्रेन को देखते देखते मैं सोच रहा था कि ये ट्रेन कब रुकेगी और मैं कब जाकर अपनी सीट पर आराम से बैठूंगा। फिर करीब पाँच सात मिनट बाद ट्रेन रुकी और मैं चढ़ गया। वहां जाकर मैं देखता हूं कि पूरी बोगी खाली है, सिर्फ मैं ही अकेला बैठा हुआ हूं। फिर मुझे पता चला कि ट्रेन में तो असली भीड़ रायपुर रेलवे स्टेशन से चढ़ती है। ये जो फुटेज आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो ये है रात के करीब दो बजे का, जब हम अपने ट्रेन से उतरे और पहुंच गए पेंड्रा रोड रेलवे स्टेशन, जहां हमें उतरना था। उसके बाद हमने पैदल चलना शुरू किया और निकल पड़े अपने लॉज की तरफ, जहां हमें रात को रुकना था। फिर कुछ दूर चलते चलते हम पहुंच गए अपने लॉज पर, जहां हमने रात बिताई। ये जो आप रोड देख रहे हैं ये उसी के सामने का है। करीब रात के तीन बज चुके थे। फिर हम सब जाकर सो गए। सुबह के आठ बजे हम सब सो उठकर रेडी हो गए थे, क्योंकि हमें जाना था घूमने के लिए अमरकंटक। ये जो आप लोग सीन देख रहे हो ये है हमारे लॉज के बाहर का सीन। आसमान कितना सुंदर दिखाई दे रहा है और आप देख सकते हो कि पीछे बहुत बड़ी पहाड़ भी दिखाई दे रहा है और हमें घूमने के लिए यहीं जाना था। इसे देखकर मैं काफ़ी एक्साइटेड हो रहा था। आप लोग देख सकते हो कि सुबह सुबह बादल कितने सुहाने लग रहे थे, बहुत ही सुंदर दिखाई दे रहे थे। और यहाँ पर हम खड़े होकर अपने गाड़ी का वेट कर रहे थे। मैं सोच रहा था कि गाड़ी कब आए और हम कब निकले। उसके बाद हमारी गाड़ी आई और हम लोग निकल पड़े अमरकंटक की तरफ।
गाड़ी में मस्ती करते करते हमें पता ही नहीं चला कि कब हम अमरकंटक पहुंच गए। और हम जाते जाते रास्तों में हमें काफ़ी सारी सुंदर सुंदर जगह दिखाई दी, जिसे हम लोगों ने पहले कभी नहीं देखा था। यहाँ काफ़ी सारे छोटे छोटे गांव, छोटे छोटे घर, छोटी छोटी झोपड़ियाँ दिख रही थी, जो कि काफ़ी सुंदर लग रही थी। इस जंगल की ताज़ी हवा, बाहर से दिखने वाले अद्भुत नज़ारे, बड़े बड़े पहाड़, ये सब चीज़ें मुझे काफ़ी अच्छी लग रही थी। हम गाड़ी से जा रहे थे तभी हमें एक बहुत ही सुंदर जगह दिखाई दी, जहां हमने गाड़ी रुकवाई और निकल गए उस जगह को देखने के लिए। वहाँ की खूबसूरती को देखकर मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि ये सब मैंने पहले कभी नहीं देखा था। यहाँ पे बादल काफ़ी सुंदर दिखाई दे रहे थे और दूर दूर तक घने जंगल ही जंगल हमें दिखाई दे रहे थे। यहाँ पर हमने काफ़ी सारे फोटोज़ भी खिंचाए। बड़े बड़े जंगल और घाटियाँ और पहाड़ियाँ देखते हुए हम पहुँच गए हमारे डेस्टिनेशन पर, जहाँ हमें जाना था, जहाँ था नर्मदा नदी का उद्गम स्थल। और यहाँ काफ़ी सारे मंदिर भी थे। मैं पहुँच गया था नर्मदा मंदिर के एंट्रेंस की ओर। ये जो आप देख रहे हैं ये है मंदिर का बाहर का गेट। यहाँ से हम अंदर जाते हैं। जैसे ही मैंने मंदिर के अंदर घुसा, उसके बाद मैंने देखा कि यह मंदिर काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा था। यहाँ काफ़ी सारे छोटे बड़े मंदिर बनाए गए थे। यहाँ के मंदिर परिसर में करीब आसपास में दस से ज़्यादा मंदिर हैं, जो आप अभी देख सकते हैं। जब हम मंदिर के अंदर जा रहे थे तब यहाँ काफ़ी भीड़ थी, लोग लाइन लगकर खड़े हुए थे। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोग दर्शन करने के लिए आए हुए थे। आप लोग देख सकते हो कि यहाँ कितने सारे छोटे बड़े मंदिर मौजूद हैं। कुछ दूर जाने के बाद हमें एक हाथी दिखाई दिया और हमने लोगों से पूछा तो हमें पता चला कि यहाँ की मान्यता ये है, जो व्यक्ति इस हाथी के बीच से निकल जाता है वो अच्छे व्यक्ति होते हैं और जो यहाँ से नहीं निकल पाता है वो पापी होते हैं, ऐसा यहाँ की मान्यता है। उसके बाद मैं भी यहाँ से निकलने की कोशिश किया। थोड़ी मेहनत मशक्क़त के बाद मैं यहाँ से फाइनली निकल ही गया। आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हो कि यहाँ से निकलने के लिए मैं कितनी मेहनत कर रहा हूँ।
फिर वहाँ से निकलने के बाद मुझे काफ़ी अच्छा लगा। उसके बाद नर्मदा माता के दर्शन करने के बाद हम पहुँच गए कपिलधारा वाटरफॉल की तरफ, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा और सुंदर दिखाई दे रहा था, जिसे देखकर हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। प्रकृति की सुंदरता हम देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश थे। कपिलधारा जलप्रपात में ऊपर से काफ़ी ज़्यादा पानी गिर रहा था, जो कि हम दूर से देख रहे थे। उसके बाद हम थोड़ी पास गए और वहाँ से देखा तो यह काफ़ी ज़्यादा और खूबसूरत हमें दिखाई पड़ रहा था। कपिलधारा वाटरफॉल देखने के बाद हम थोड़ी सी आगे गए। वहाँ नीचे जाकर हमने देखा कि यहाँ पे एक और वाटरफॉल है और इसका नाम है धूधधारा वाटरफॉल, जहाँ पर काफ़ी तेज़ी से पानी ऊपर से नीचे की तरफ गिर रहा था और काफ़ी सारा पानी भरा हुआ था। वहाँ से निकलने के बाद हम पहुँच गए सनराइज पॉइंट। हमें सनराइज होते हुए तो नहीं दिखा, पर हमें काफ़ी ज़्यादा जंगल नीचे की तरफ दिखाई दे रहे थे, जहाँ काफ़ी ज़्यादा बड़े-बड़े पेड़ मौजूद थे। और जब हम गए तो वहाँ बारिश हो रही थी। यहाँ का नज़ारा देखने के लिए लोग काफ़ी दूर-दूर से आते हैं और हम भी यहाँ का नज़ारा देखने के लिए गए हुए थे, जिसे देखकर हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। उसके बाद हम वहाँ से निकलने के बाद पहुँच गए jain mandir की तरफ, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिखाई दे रहा था। हमें दो इमारतें बहुत ही बड़ी-बड़ी दिखाई दे रही थी और इसके कंस्ट्रक्शन का काम करीब बीस सालों से चल ही रहा है। यह मंदिर काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और हमें देखने में यह काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगा। हम यहाँ शाम के वक्त पहुँचे थे जब बारिश भी हो रही थी, तब भी यहाँ काफ़ी सारे लोग इसे देखने के लिए आए हुए थे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारे इस चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना।